उपेंद्र कुशवाहा ये नाम जो है वो Bihar की राजनीति में आजकल सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय है और चर्चा का विषय तब और हो गया जब कल उपेंद्र कुशवाहा ने अपना हक हिस्सा मांग लिया नीतीश कुमार से। नीतीश कुमार इस बार, जैसा कि हम पहले भी बताते आ रहे हैं कि बुरी तरह से फंस गए हैं। नीतीश कुमार ने कहीं ना कहीं वही गलती दोहरा दी है जो पहले वो करते आ रहे हैं। नीतीश कुमार के साथ जिस तरह की बातें सामने आ रही हैं और जिस तरह से नीतीश कुमार ने राजनीति की है वो सबने उसका लोहा माना है, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा के मामले में कहीं ना कहीं नीतीश कुमार बुरी तरह से उलझ गए हैं। आपको बता दें कि उपेंद्र कुशवाहा, जैसा कि पहले भी इस बात को लगातार कहा जा रहा था कि नीतीश कुमार की कार्बन कॉपी है। नीतीश कुमार और उपेंद्र कुशवाहा के बीच में जैसे ही नज़दीकियां बढ़ी और दोनों एक दूसरे के साथ आए, उसके बाद से कहा जा रहा था कि नीतीश कुमार के विकल्प के रूप में अब सामने उपेंद्र कुशवाहा है। नीतीश कुमार ने भी तब कई बार ये कहा था कि हमारे बाद अब इन्हीं लोगों को देखना है और लवकुश समीकरण के सबसे बड़े नेताओं में से एक हैं। अब धीरे-धीरे करके सारे राज खुलने लगे हैं और जैसे ही ये बातें उपेंद्र कुशवाहा ने नीतीश कुमार से पूछी कि आखिर तेजस्वी यादव के बीच किस तरह की डील हुई, क्या डील हुई है, वो आप क्यों नहीं जनता को बताते हैं, पब्लिक को बताते हैं या फिर अपनी पार्टी के नेताओं को बताते हैं, क्योंकि उस डील में क्या कुछ हुआ जिसको लेकर के धीरे-धीरे पार्टी जो है वो भीतर ही भीतर उबल रही है और कमज़ोर हो रही है। इस बात को लेकर के नीतीश कुमार को काफ़ी कहा जा रहा है कि तकलीफ हुई और इस तकलीफ को लेकर के नीतीश कुमार ने कुछ बयान दे दिए। उन बयानों के साथ-साथ उनकी पार्टी के लोगों ने भी बयान देना शुरू कर दिया। हालांकि 24 घंटा पहले तक कोशिश ये हो रही थी कि सब कुछ ठीक-ठाक कर लिया जाए, लेकिन नीतीश कुमार और ललन सिंह के बयान आते ही सारा मामला एक बार फिर से उलझ गया। और अब जबकि नीतीश कुमार ने कह दिया है उपेंद्र कुशवाहा से कि किसे हमने रोका है, जिसको जहां जाना है जाए, कई लोग संपर्क में हैं, वो खुद आए थे। इस बात का जवाब उपेंद्र कुशवाहा और उपेंद्र कुशवाहा के लोगों ने दे दिया है। उपेंद्र कुशवाहा अपने से नहीं आए थे, बल्कि नीतीश कुमार ने उन्हें बुलाया था और पब्लिक डोमेन में भी यह बात है कि वशिष्ठ नारायण सिंह लगातार उपेंद्र कुशवाहा से मिल रहे थे, बात कर रहे थे। खुद उपेंद्र कुशवाहा को कई बार उन्होंने अपने पास बुलाया था और दोनों की मीटिंग भी कराई थी। इन सारी बातों को लेकर के कहा यह जा रहा है कि वशिष्ठ नारायण सिंह ने यह बात कही थी कि आप दोनों के वोट बैंक एक हैं, दोनों अलग-अलग क्यों हैं, एक साथ आ जाइएगा तो बेहतर तरीके से और भी विकल्प सामने होंगे और समाज को दिया जा सकता है बहुत कुछ। इन सारी बातों को लेकर के जैसे ही नीतीश कुमार एक बार फिर से एनडीए छोड़ करके, हालांकि एनडीए में रहते हुए भी आपने देखा होगा उपेंद्र कुशवाहा एनडीए के नेताओं के हर बयान का जवाब दिया करते थे। जिस तरह से नीतीश कुमार के महागठबंधन में आने के बाद भी उपेंद्र कुशवाहा का वो सिलसिला जारी रहा। इस सारी बातों को देखने के बाद जब उपेंद्र कुशवाहा से पूछा गया था कि आप इन सब बातों को लेकर के हमेशा विवाद में क्यों रहते हैं, आपकी पार्टी के और लोग नहीं बोलते हैं, आप क्यों बोलते हैं? तो उन्होंने बताया था कि मेरा और नीतीश जी का डीएनए एक है, इसलिए उन पर कोई भी प्रहार और हमला हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। हमारे नेता हैं नीतीश कुमार जी और उन पर बोलने वाला चाहे कोई भी हो, हम उसे ऐसे ही नहीं छोड़ सकते हैं या उसको चुपचाप बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं और लोगों की बात मैं नहीं जानता हूँ। इन सारी बातों के साथ साथ अब जबकि सब कुछ लग रहा है कि समाप्त होने की कगार पर है, तब उपेंद्र कुशवाहा ने दो बातें बड़ी मुख्यता से कह दी हैं जिसको लेकर के विवाद काफ़ी बढ़ गया है। एक तो उन्होंने अपना हिस्सा मांग लिया है, क्योंकि उनका कहना है कि आपको हड़पने नहीं देंगे अपना हिस्सा, और दूसरा उन्होंने ये बात और कह दी है कि आखिर तेजस्वी यादव के साथ क्या डील हुई उसको आप स्पष्ट कीजिए, क्योंकि उसी के कारण आपकी पार्टी में धीरे-धीरे लोग बिखर रहे हैं। ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि क्या डील हुई होगी और किस तरह की डील की बात चल रही है। एक बार आपने देखा ही सुना होगा कि नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव को ये कह दिया था कि 2025 में मुख्यमंत्री के उम्मीदवार के रूप में महागठबंधन के यही होंगे, लेकिन उससे पहले उन्होंने जो बातें कही थी कि मेरे बाद यही होंगे, यही लोगों को देखना है, इन्हीं लोगों को देखना है, इशारा उनका तेजस्वी यादव की तरफ था। उसको लेकर के भी जदयू के भीतर में काफ़ी गहमा-गहमी चल रही थी, क्योंकि नीतीश कुमार के सेकेंड लाइन के नेताओं में इस बात का भरोसा है अंदर कि नीतीश कुमार उनको भी अपने पार्टी के भीतर एक बड़ा पद देंगे या नीतीश कुमार जब छोड़ेंगे तो उन्हें वो जगह मिलेगी। लेकिन इन सारी बातों को लेकर के जिन जिन लोगों ने ये सोचा, या तो वो पार्टी से बाहर हो गए या फिर अपने मुंह पर ताला लगा दिए। इन्हीं सब बातों को लेकर के क्या डील हुई उसका पूछ दिया है उपेंद्र कुशवाहा ने, और धीरे-धीरे करके उन्होंने खुलासा भी कर दिया है कि पार्टी के विलय तक की डील हो गई थी, लेकिन नीतीश कुमार इतना आसान नहीं है, अपनी पार्टी का विलय करने जाएंगे उससे पहले वो राष्ट्रीय जनता दल को कमजोर करके अपनी पार्टी में विलय करा लेंगे। अभी बहुत कुछ Bihar की राजनीति में होना बाकी है, लेकिन डील की बात कह के सारा राज खोल दिया है उपेंद्र कुशवाहा ने कि कुछ तो बात है जिसकी पर्देदारी है, और क्या कुछ हुआ है ये जानना जदयू के नेता भी चाहते हैं और राष्ट्रीय जनता दल के नेता भी चाहते हैं कि आखिर रोज़ यही बात होती है कि कल तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन जाएंगे, परसों बन जाएंगे, और इसी आशा में राष्ट्रीय जनता दल के नेता लगातार कई तरह की बातें और नीतीश कुमार का जो आदेश है उसे झेलने के लिए और मानने के लिए मजबूर है। वहीं दूसरी तरफ जदयू के लोगों को भी लगता है कि क्या उन्होंने इतने लंबे राजनीतिक जीवन में ऐसा कुछ भी नहीं किया जिससे नीतीश कुमार उन्हें भी सम्मान दे सकें बशर्ते दूसरी पार्टी के नेता को। इन सारी बातों को लेकर के कहीं ना कहीं सोई हुई जो अरमान है या भीतर में जो चल रही थी बातें, उसको उपेंद्र कुशवाहा ने जरूर जगा दिया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि आने वाला 24 घंटा Bihar की राजनीति को किस तरह से लेकर के जाता है। आज गणतंत्र दिवस है, गणतंत्र दिवस की आप सभी को हार्दिक बधाई। आज तो कोई फैसला होना संभव नहीं लगता है, लेकिन आने वाले एक दो दिनों में Bihar में एक बड़ा राजनीतिक भूचाल आने वाला है, इसका अंदेशा तो निश्चित रूप से लग गया है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।